इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
बांग्लादेश में खतरे की घंटी बज रही है। बांग्लादेश को अब डर लग रहा है। बांग्लादेश को अब अपनी सिक्योरिटी पर खतरा मंडराता हुआ नजर आ रहा है। अब वो इस क्राइसिस का फौरन निपटारा चाहता है, लेकिन भारत तो पिछले 10-12 सालों से लगातार ये बात कह रहा है, लेकिन तब उसकी चिंता को उसका पूर्वाग्रह बताया गया था, तब उसे अमानवीय साबित करने की कोशिश की गई थी। तो अब क्या हुआ? नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, मैं जिस खतरे की घंटी की बात कर रहा हूं वो है बांग्लादेश के रोहिंग्या मुसलमानों के कैंप्स। भारत ने आज नहीं, साल 2016-17 में ही अपने यहां के Rohingya camps को लेकर सख्त एक्शन लेने शुरू कर दिए थे। तब बांग्लादेश नहीं, दुनिया भर के मुस्लिम देशों ने भारत के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। यहां तक कि वेस्टर्न वर्ल्ड भी भारत पर सवाल उठा रहा था कि भाई भारत ऐसे कैसे कर रहा है, ये तो अमानवीय है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आज म्यांमार से भागे रोहिंग्या मुसलमानों को अपने देश में शरण देने वाला बांग्लादेश क्यों पछता रहा है, क्यों अब वो जल्द से जल्द अपनी जमीन से रोहिंग्या मुसलमानों को वापस भगाना चाहता है, भेजना चाहता है। और बांग्लादेश ही क्यों, मलेशिया और इंडोनेशिया जैसे मुस्लिम कंट्रीज भी रोहिंग्या मुसलमानों से पीछा क्यों छुड़ाना चाहती हैं। बांग्लादेशी अखबार the daily star की इस हेडलाइन को देखिए, केवल छह दिन पहले की खबर है, 31 मई की। इस खबर की हेडलाइन है, Rohingya camps के आतंकवादियों के गढ़ में बदलने का खतरा। और यह बात किसने कही है यह भी जान लीजिए। यह बयान देने वाले हैं बांग्लादेश के होम मिनिस्टर Asaduzzaman Khan Kamal. इतना ही नहीं, बांग्लादेश अब ओआईसी यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन से जुड़े देशों से भी मिन्नत कर रहा है कि वो जल्द से जल्द रोहिंग्याओं को उनके देश भेजने में मदद करें। ढाका ट्रिब्यून की खबर 30 मई की है। बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर हसन महमूद न्यूयॉर्क में थे। यहां उन्होंने ओआईसी की बैठक में ओआईसी से म्यांमार से भागकर बांग्लादेश में बसे 1.3 मिलियन रोहिंग्या लोगों की स्थायी वापसी सुनिश्चित करने के लिए मदद मांगी है। यह वही बांग्लादेश है जो 2017 में बाहें फैला फैलाकर म्यांमार से भागकर आ रहे रोहिंग्याओं के स्वागत के लिए खड़ा था। तो 2017 से अब तक बांग्लादेश में ऐसा क्या बदल गया कि रोहिंग्या मुसलमानों को लेकर उसके सुर बदलने लगे, जबकि वो खुद मुस्लिम कंट्री है। न केवल रोहिंग्या कैंप्स में उसे आतंक के अड्डे नजर आने लगे, बल्कि अब वो जल्द से जल्द इन रोहिंग्याओं से छुट्टी पाने के लिए उतावला हो रहा है। इसकी वजह वही है जो भारत शुरू से कहता आ रहा है, रोहिंग्याओं का बड़े पैमाने पर पलायन और दूसरे देश में बसाहट उस देश के लोगों के लिए सबसे बड़ा खतरा है।
बांग्लादेश के Cox's Bazar में दुनिया का सबसे बड़ा रिफ्यूजी शेल्टर है। इसका नाम है कुट्टूपलोंग रिफ्यूजी कैंप। इस कैंप में तकरीबन 9,30,000 रोहिंग्या रिफ्यूजी रहते हैं। असल में यह अब केवल कहने का कैंप है, यह एक शहर में तब्दील हो चुका है। अल जजीरा ने 25 अगस्त 2023 को इस कैंप को लेकर एक डिटेल स्टोरी पब्लिश की थी। इस स्टोरी में बताया गया था कि Cox's Bazar में टोटल 33 कैंप्स हैं, जिनमें जुलाई 2023 तक 9,31,960 रोहिंग्या रिफ्यूजी रह रहे थे। जहां इन्हें बसाया गया है वो केवल 24 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका है। इसके साथ साथ 30,456 रोहिंग्या मुसलमान बासान चार नाम के एक आइलैंड पर बने कैंप में भी रह रहे हैं।
WHO से लेकर दुनिया भर के ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस और मुस्लिम कम्युनिटी के साथ साथ कई देश इन रिफ्यूजी कैंप्स के लिए बांग्लादेश को बड़ी मदद भेज रहे हैं। हालांकि इसके बावजूद कैंप्स में रहने वाले रिफ्यूजी नर्क जैसी जिंदगी जी रहे हैं। 2018 में बांग्लादेश ने अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से रोहिंग्याओं के म्यांमार में पुनर्वास को लेकर जोर दिया था। तब यह भी कहा जा रहा था कि बांग्लादेश इन रोहिंग्याओं को डिपोर्ट भी कर देगा, लेकिन बाद में बांग्लादेश ने इससे इनकार कर दिया था। कहा गया था कि किसी भी रोहिंग्या को जबरन म्यांमार नहीं भेजा जाएगा। लेकिन अब बांग्लादेश खुद परेशान हो चुका है। रोहिंग्या मुसलमानों के कैंप्स उसके अपने देश के लिए, जो कि खुद एक मुस्लिम कंट्री है, इस्लामिक कंट्री है, उसके लिए सिक्योरिटी थ्रेट बन चुके हैं। अब सोचिए कि जो नॉन मुस्लिम देश हैं, जैसा कि भारत है, वहां क्या।
इसी वजह से 31 मई को बांग्लादेश के गृह मंत्री Cox's Bazar के दो दिनों के दौरे पर थे। उनके साथ साथ बांग्लादेश के पुलिस आईजी, एडिशनल आईजी, बांग्लादेश के आर्म्ड पुलिस बटालियन के चीफ समेत कई बड़े अधिकारी भी मौजूद थे। बांग्लादेश के होम मिनिस्टर ने न केवल कैंप्स का दौरा किया, बल्कि दोनों दिन कैंप से जुड़े अलग-अलग इश्यूज को लेकर मीटिंग्स भी की। और अपने इस दौरे में बांग्लादेश के होम मिनिस्टर असदुज्जमान खान कमाल ने जो बयान दिया, उसने पूरे बांग्लादेश के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। अगर रोहिंग्याओं को जल्द ही वापस नहीं भेजा गया तो यहां बढ़ता असंतोष रोहिंग्या शिविरों को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादियों के संभावित केंद्र में बदल सकता है। हमें इससे जुड़े कुछ सबूत मिल रहे हैं।
और तभी
बांग्लादेश इन रोहिंग्याओं को जल्द से जल्द अपने देश से बाहर निकालने के लिए बेचैन हो रहा है और इसके लिए वो बहाना भी सुनने को तैयार नहीं है कि म्यांमार में अभी सिविल वॉर की वजह से हालात खराब हो चुके हैं। ओआईसी की बैठक में इस बारे में बांग्लादेश ने दो टूक जवाब भी दे दिया।
तो क्या रोहिंग्या कैंप्स के आतंकियों के कैंप बनने की खबर कोई नई खबर है, एक्सक्लूसिव है? जी नहीं। रोहिंग्या मुसलमानों के आतंकी कनेक्शन की बात तो 2016-17 में ही सामने आ चुकी थी।
लेकिन तब बांग्लादेश ने इसे लेकर अपनी आंखें बंद कर ली थी। उसे लगता था कि चलो इस बात को छेड़ना नहीं।
अल जजीरा की रिपोर्ट 2017 की है। भारत सरकार ने देश में रोहिंग्या कैंप्स और रोहिंग्या आबादी की जांच पड़ताल तेज कर दी थी। तब सरकार ने दावा किया था कि रोहिंग्या मुसलमानों के आतंकियों के साथ कनेक्शन है। भारत सरकार ने तब सुप्रीम कोर्ट में इससे जुड़े सबूत भी पेश किए थे। यह निक्की एशिया की खबर है। 3 अक्टूबर 2017 को पब्लिश यह खबर बता रही है कि रोहिंग्या क्राइसिस ने आतंकवाद और सोशल अनरेस्ट के खतरे को बढ़ा दिया है। डीडब्ल्यू की इस खबर में बताया गया है कि रोहिंग्या रिफ्यूजियों को पाकिस्तानी इंटेलिजेंस रेडिकलाइज कर रही है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई Cox's Bazar के रोहिंग्या कैंप्स के 40 रोहिंग्याओं को आतंकी ट्रेनिंग दे रही है। भारत की एजेंसीज ने इसे लेकर सेना और बीएसएफ को अलर्ट भी भेजा था। इसमें बताया गया था कि आईएसआई इस काम को बांग्लादेश के आतंकी संगठन जमातुल मुजाहिदीन के जरिए करवा रही है और इसके लिए पैसा मलेशिया और सऊदी अरब के रास्ते भेजा जा रहा है। कहने को तो यह कहा जा सकता है कि साल 2020 में छपी यह खबर भारत के आरोपों के आधार पर तैयार की गई थी, लेकिन इसी खबर में Brussels based think tank South Asia Democratic Forum के डायरेक्टर डॉक्टर सीजफ्राइड ओ वुल्फ का बयान भी है। क्या कहा था उन्होंने, देखिए। कहा था कि इस बात के बिल्कुल पुख्ता सबूत हैं कि पाकिस्तान की आईएसआई अफगानिस्तान और भारत को अस्थिर करने के लिए आतंकी और अलगाववादी गुटों को संरक्षण, ट्रेनिंग, प्लानिंग, फंडिंग और हथियार और दूसरे सामान सप्लाई करता रहता है। कश्मीर पर दुनिया भर का ध्यान है, इसलिए क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो गया है, लेकिन अब वो रोहिंग्याओं को ट्रेनिंग दे रहा है।
लेकिन आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि तब भी बांग्लादेश ने इस खतरे से इनकार कर दिया था। कहा था कि भारत के खिलाफ वो रोहिंग्या कैंप में कोई एक्टिविटीज नहीं होने देंगे। लेकिन क्या सच में ये हो पाया? नहीं हुआ। और तभी आज बांग्लादेश को इन्हीं कैंप से डर लगने लगा है, अपने ही रोहिंग्या मुसलमानों से, मतलब अपने ही का कहने का मतलब है कि वो भी मुसलमान है, वो भी मुसलमान है, उनसे डर लगने लगा है, खतरा लगने लगा है।
असल में बांग्लादेश के रोहिंग्या कैंप्स में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हमेशा से खराब रही। 26 अक्टूबर 2021 को डीडब्ल्यू में छपी इस खबर को देखिए। यह खबर रोहिंग्या कैंप्स में बढ़ते गैंग वॉर के खतरे की चेतावनी दे रही थी। इसी खबर में बताया गया है कि 2018 में बांग्लादेश के पीएम शेख हसीना ने पहली बार कहा था कि रोहिंग्या बांग्लादेश समेत पूरे रीजन के लिए बड़ा खतरा बनते जा रहे हैं। अब इस खबर को देखिए, पिछले साल 16 फरवरी की यह खबर बता रही है कि बांग्लादेश गवर्नमेंट ने रोहिंग्या कैंप्स में सिक्योरिटी बढ़ा दी है। उसकी वजह भी बताता हूं, देखिए। लिखा है कि बांग्लादेश की डिफेंस मिनिस्ट्री की रिपोर्ट के मुताबिक इन कैंप्स में 10 आतंकी और डकैतों के ग्रुप एक्टिव हैं जो हर तरह की क्रिमिनल एक्टिविटीज में शामिल हैं। Human trafficking, child trafficking, murder, rape जैसे क्राइम तो इन कैंप्स में आम बात हो चुकी है, लेकिन इन आतंकी संगठनों की घुसपैठ ने इन कैंप्स को वाकई आतंकवादियों के गढ़ में बदल दिया है।
यह खतरा बांग्लादेश के साथ साथ भारत के लिए भी बहुत बड़ा है। बांग्लादेश और म्यांमार अभी भी भारत में घुसपैठ, वहां से लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं।
पहले बांग्लादेशी बड़ी तादाद में भारत में बस चुके हैं और अब रोहिंग्या मुसलमान भी अवैध रूप से भारत में घुस चुके हैं। ये देश की सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा साबित हो सकते हैं। इतना ही नहीं, ये सामाजिक ताने बाने को भी बुरी तरह प्रभावित करते हैं। अब समझने वाली बात है, भारत में भी बहुत से लोग और संगठन रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ सरकार के एक्शन का विरोध करते हैं, लेकिन वो ये बात भूल जाते हैं कि मानवाधिकारों की वजह से देश की सुरक्षा के साथ कोई समझौता नहीं किया जा सकता। रोहिंग्याओं के साथ म्यांमार में बर्बरता अगर हो रही है, ज्यादती अगर हो रही है, चलिए मान लेते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि उन सबको अपने देश में बसा लिया जाए। ये एक टाइम बॉम्ब का बटन दबाने जैसा होगा। अब बांग्लादेश को ही देख लीजिए, मुस्लिम कंट्री है ना, उसने मुसलमानों के नाम पर रोहिंग्या मुसलमानों को इतने बड़े पैमाने पर सिर्फ इसलिए ही जगह दी क्योंकि वो मुसलमान थे। सवाल उठता है कि क्या म्यांमार से अगर बौद्ध या क्रिश्चियंस की इतनी बड़ी आबादी पलायन करती तो बांग्लादेश उनके लिए दरवाजे खोलता? नहीं खोलता, किसी भी कीमत पर नहीं खोलता। अब यह देखिए कि बांग्लादेश में मुस्लिम कंट्री है, बावजूद इसके रोहिंग्या मुसलमान उसके लिए मुसीबत बन गए। इंडोनेशिया और मलेशिया भी मुस्लिम देश हैं, लेकिन वहां भी रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ मुसलमान ही वहां के प्रदर्शन कर रहे हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि किसी देश से भागे लोगों को इस तरह अपने देश में बसाना कहीं से भी सही नहीं है। बांग्लादेश इसे भुगत रहा है, भुगतना शुरू हो चुका है और लगता नहीं कि आने वाले कुछ और सालों तक उसे इस परेशानी से मुक्ति मिलने वाली है। और तब तक तो हालात और भी ज्यादा विस्फोटक हो जाएंगे, और भी ज्यादा खतरनाक हो जाएंगे। इसीलिए भारत को अपनी सुरक्षा बढ़ानी होगी और अवैध घुसपैठियों के खिलाफ एक्शन भी तेज करना होगा। इसीलिए जरूरी है एनआरसी, जरूरी है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और जिन दोस्तों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके कोई पैसे नहीं लगते, ये फ्री है। आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब करिए, आगे बढ़ाइए। आप सब्सक्राइब करेंगे, आगे बढ़ाएंगे तो हमारा भी हौसला बढ़ेगा और हम नए नए वीडियोस ऐसे ही आपके लिए लाते रहेंगे फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।